दोस्तों आप लोग देख सकते हो यहाँ पे लिखा हुआ है डिलीट अकाउंट एंड थोड़ा नीचे आओगे तो आप लोगों को देखने को मिल जाएगा है यहाँ पे आप लोगों का स्नैपचैट यूजर ने एंड यहाँ पे पासवर्ट डालने के लिए दिया गा है जै गाइज अगर आप लोग अपना स्नैपचैट अकाउंट डिलीट करना चाहते हो तो आप लोग वीडियो को को इसकिप मत करना अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अब लोगों को हमारे इस चैनल पे मूबाइल फोन से रेलेटेड दुनि आप हम लोग सीख लेते हैं Snapchat अकाउंट को डिलीट करना तो इसके लिए आप लोगों को सबसे पहले चले जाना है अपने Snapchat पे एंड गाई जिसके बाद आप लोगों को चले जाना है प्रोफाइल पे आप लोग देख सकते हो सबसे उपर कॉर्णर में आप लोगों को प्रोफाइल दिख रही होगी आप लोगों को इस पर टैप कर देना है एंड गाई जिसके बाद आप लोगों को यहाँ पे इस कॉर्णर में आप लोगों को सेटिंग का आईकन दिख रहा होगा आप लोगों को इस setting पे चले जाना है मतलब यहाँ पे click कर देना है and guys इसके बाद आप लोगों को थोड़ा नीचे आना है तो आप लोगों को देखने को मिल जाएगा I need help आप लोग देख सकते हो यहाँ पे लिखा हुआ है I need help आप लोगों को यहीं पर tap कर देना है इसी पर click कर देना है and guys इसके बाद आप लोगों को ऐफा कुछ interface देखने को मिल जाएगा ऐफा कुछ interface खुल के सामने आएगा तो आप लोगों देख सकते हो यहाँ पे फर्च करने के लिए दिया गया है तो आप लोगों को सबसे उपर बाले ओप्षन पे क्लिक करना है Login to delete your account आप लोग देख सकते हो यहाँ पे लिखा हुआ है Login to delete your account आप लोगों को यहीं पर टैप कर देना है And guys इसके बाद आप लोगों को एफा कुछ interface देखने को मिल जाएगा आप लोग देख सकते हो यहाँ पे लिखा हुआ है delete account And नीचे बहुत फारी चीज़ें लिखी हुई है तो आप लोगों को यहाँ पे आपका user name दला हुआ दिख जाएगा And यहाँ पे आप लोगों को अपना password डाल देना है जैसे ही आप लोग password डालके continue पे click करोगे आपका Snapchat account delete हो जाएगा So I hope guys कि आप लोगों को अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा कि आप लोगों को अपना Snapchat account delete कैसे करना है फिर भी अगर आप लोगों को कहीं कोई problem आती है तो आप लोगों को इस वीडियो के description में हमारे WhatsApp group की link मिल जाएगी Click करके आप लोग join हो जाएगे And कोई भी समस्या हो, कोई भी problem हो आप लोग हमारे साथ WhatsApp group में share कर दीजे मैं उसका solution आप लोगों को WhatsApp group में ही provide कर दूँगा Thank you so much